किसी की महमान नवाजी हो और घर में पनीर ना बने ऐसा बहुत कम होता है क्योंकि पनीर सेहत और सवात दोनों के हिसाब से एक बहतरीन कॉंबिनेशन है दूद से बनने वाले पनीर में दूद में पाये जाने वाले सारे गुण मोजूद होते हैं पनीर का सेवन भी हम के तरीकों से कर सकते हैं इससे सलाद, सबजी और मिठाई जैसी बहुत सी चीजे बनती है तो दोस्तों आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगे पनीर से होने वाले कुछ ऐसे फायदों के बारे में जिनके बारे में अभी तक आप नहीं जानते होंगे तो आईए जानते हैं नमबर एक, दांतों और हड्यों के लिए पनीर में मौझूद केलिशियम दांतों और हड्यों को मजबूत बनाता है पनीर में विटामिन A, होसफोर्स और जिंक पाया जाते हैं और साथ ही विटामिन B भी पनीर में पाया जाता है जो सरीर को केलसियम परदान करता है खास तोर से बच्चो गरवती महिलाओं और बुजरुक की हड्डियो और दांतों को मजबूत करने में पनीर बहुत मदद करता है पनीर का सेवन करने से सरीर की रोग परतिरोधी चमता बढ़ती है और अगर आपकी रोग परतिरोधी चमता मजबूत है तो इससे बीमारियों से लड़ने के लिए सरीर की चमता बढ़ जाती है नमबर तिन कैंसर से बचाओ जी हाँ अगर एक सोध की मानी जाए तो पनीर में कैंसर से लड़ने वाले बेक्टिरिया पाये जाते हैं जो पेट के कैंसर, कॉलोन कैंसर और ब्रेश्ट कैंसर के इलाज में बहद मदद करते हैं इसलिए अगर आप कैंसर जैसी बीमारी से गरस्त हैं तो आपको चाहिए कि आप हर रोज पनीर का सेवन करें नमबर चार डाइबिटीज पनीर में ओमेगा 3 भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो डाइबिटीज जैसी बीमारी से लड़ने में आपकी मदद करता है इसलिए जो लोग डाइबिटीज की बिमारी से प्रेशान रहते हैं उनको डॉंक्टर भी पनीर का स्योन करने की सलहा देते हैं दोस्तों हमारे दवारा बताएगे ये टिप्स आयुरुवेद और नेचर से जुड़े हैं क्योरेन ही आजुरुवेद है इसलिए क्योरेन चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें सब्सक्राइब और प्रेस दे बेल आइकन फो लेटेस अबडेट